नमस्कार दोस्तों, Passion Gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, February का महीना आ गया है और यह महीना जो होता है किसी भी पौधे की ग्रोथ का सबसे अच्छा मौसम होता है, क्योंकि विंटर में पौधे डॉर्मेंसी में चले जाते हैं और जैसे ही February का मौसम आता है वैसे ही इनकी डॉर्मेंसी ख़त्म होने लगती है। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट हैं जो काफ़ी महंगे होते हैं और हम नर्सरी से नहीं खरीद सकते हैं, तो ऐसे परमानेंट प्लांट को खरीदने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अभी February का महीना है, आप उनकी cutting आराम से लगा सकते हो और ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। तो इस वीडियो, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बतलाऊंगी कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट हैं जो काफ़ी नर्सरी में महंगे मिलते हैं और उनकी cutting हम अब घर में ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए शेफलेरा का प्लांट है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। आप देख रहे होंगे कि इनमें जो वेरिएशन है वो कितना अच्छा वेरिएशन है और ये बिल्कुल ग्रीन, येलो, थोड़ा लाइट येलो, ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है दोस्तों। इसे छतरी प्लांट भी कहते हैं और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट होता है। आप इन्हें लगा करके एक शेडी एरिया में रख देते हैं तो शेडी एरिया में ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। ऐसी जगह जहाँ पर दिन की सो केवल दो या तीन घंटे की ही धूप आती हो, वैसी जगह पर ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं और इन्हें cutting से बहुत ही आसानी से ग्रो किया जा सकता है। बस उसके लिए थोड़ी सी मिट्टी मैं लास्ट में बता दूंगी कि किस तरह की मिट्टी में आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। तो दूसरा प्लांट है ये क्रोटॉन। क्रोटॉन भी आप जाते हैं नर्सरी में तो आपको पचास रुपये, साठ रुपये, अस्सी रुपये और कभी-कभी तो डेढ़ सौ रुपये तक के भी मिलते हैं। तो इनकी cutting आप बड़े आराम से लगा सकते हैं। देखिए मैंने इन्हें cutting से ग्रो किया और कितने अच्छे यहाँ पर ये ग्रो हो गया और काफ़ी अच्छे से इनकी जो है ग्रोथ बढ़ रही है और February में तो और भी अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। तो बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं, तो दूसरे प्लांट में आप क्रोटॉन लगा सकते हैं। उसके बाद है बास्केट प्लांट और ये बोट लिली, इनकी भी cutting आप February मंथ में ग्रो कर सकते हैं। तो आपके पास free ke बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। देखिए यहाँ पर ये लगा हुआ है अब मनी प्लांट। मनी प्लांट भी ऐसा ही हो, प्लांट होता है जिसे कि आप आसानी से घर में ग्रो कर सकते हैं cutting से। मार्केट में जाते हैं, नर्सरी में जाते हैं तो इनके तो कीमत पचास साठ रुपए मिल ही जाती है, लेकिन घर में आप यदि किसी से भी आपको थोड़ी सी भी cutting मिल जाती है तो उसे आप आराम से लगा सकते हैं। और देखिए ये है कलरफुल कोलियस। ये कोलियस की कई सारी वैरायटी होती है जो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं, क्योंकि इनके जो पत्ते हैं, इनके पत्तों में अलग-अलग तरह का कलर होता है, अलग-अलग डिज़ाइन होती है और ये बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं। यदि इन्हें आप cutting नहीं लगाते हैं तो पुराने पौधे इनमें ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि पुराने पौधों में फ्लावर आ जाते हैं और फ्लावर आने के बाद ये पौधे धीरे-धीरे डेड हो जाते हैं, लंबे हो जाते हैं, लेगी हो जाते हैं। तो बहुत ज़रूरी होता है कि इनकी cutting हम हमेशा लगाते रहें और ख़ासकर ये जो अभी का मंथ है, February मंथ है, इसमें यदि आप इनकी cutting लगा सकते, लगा देते हैं तो एक डेढ़ महीने में ही ये बढ़ जाते हैं। उसके बाद क्रोटॉन की एक और वैरायटी है, देखिए येलो और ग्रीन, ये वैरायटी भी, ये भी cutting से मैंने ग्रो किया है। तो बहुत ही आसानी से ये घर में cutting से ग्रो हो जाते हैं। बस इन्हें ग्रो करने के लिए जो हम सॉइल मीडिया लेते हैं, सॉइल मीडिया के लिए हमें फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल है तो उसमें ट्वेंटी परसेंट हमें रेत डालना होगा या फिर कोकोपीट डालनी होगी, ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट डालना होगा और टेन परसेंट में नीम की खली और सीवीड वगैरह डालने होंगे तो ये बहुत अच्छे से ग्रो कर जाते हैं। और ये देखिए एक और क्रोटॉन है, ये बेंगलुरु क्रोटॉन है, थोड़े से महंगे आते हैं, लेकिन यदि आप इनकी cutting लगा देते हैं, और ये तो एक पत्ते से भी ग्रो हो जाता है, आप इनके एक पत्ते को तोड़ कर भी और मिट्टी में लगा देते हैं तो धीरे धीरे इनकी जड़ें आ जाती है और बहुत आसानी से ये लग जाते हैं। देखिए इनके पत्ते कितने ही ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, इनके टिप में बिल्कुल येलो है, नीचे में बिल्कुल ब्राउन है और बीच में येलो भी हैं, ब्राउन भी हैं, रेड भी हैं, पिंक भी हैं। तो ये सब मिलकर के इन्हें एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही कलरफुल लुक देता है। तो ये क्रोटॉन बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं, इसलिए आप इन्हें लगा सकते हैं अभी cutting से, और cutting लगाना बहुत ही आसान हो जाता है। तो इस तरह से आप इन सारे सारे क्रोटॉन को, जितने भी क्रोटॉन होते हैं, आप उनकी cutting लगा लीजिए। cutting से लगा के देखिए, ये एक और क्रोटॉन है जिसे मैंने cutting से ही लगाया हुआ है। तो जितने भी आप cutting लगाएंगे सारे के सारे cutting आपके सक्सेसफुल हो जाएंगे। बस इनकी सॉइल मीडिया जैसा मैंने बताया वैसा ही रहिए, रखिए। और ये February मंथ जो है वो बहुत अच्छा ग्रोइंग पीरियड होता है, तो इसमें आप यदि लगा लेते हैं तो free ke आपके इसके कई सारे पौधे तैयार हो जाते हैं। और ये देखिए इनका भी वेरिएशन कितना खूबसूरत लगता है। तो यदि गार्डन में हम लगा देते हैं तो कलरफुल लगते हैं, इनका डिज़ाइन भी बहुत सुंदर होता है, थोड़े से ये कर्ल भी हैं तो इसके कारण बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। और ये कोलियस तो है ही, जितने सारे कोलियस हैं सभी की आप छोटी छोटी cutting लगाते रहिए तो कभी भी आपके गार्डन से ये नहीं जाएंगे, हमेशा आपके गार्डन में बने रहेंगे। और ये है कैलियस। कैलियस के पत्ते के पत्ते जो होते हैं वो थोड़े से घूमे घूमे होते हैं और साइड में इनके जो कॉर्नर पर है cutting होते हैं। तो दो तरह के कैलियस है। ये मेरे पास एक और है, देखिए इनका कलर देखिए कितना खूबसूरत है, बिल्कुल रेड कलर है। और आप इसे अपने गार्डन में लगा कर रखते हैं तो लगेगा जैसे कि कोई फ्लावर खिला हुआ हो। इनकी भी cutting बड़ी आसानी से लग जाती है। जितने भी मेरे पास कैलियस हैं और कोलियस है सबकी मैंने cutting लगाकर ही इसे ग्रो किया है। और देखिए इसमें बहुत ही सुंदर सा एक फूल निकलता है, फूल कहें या फल कहें, ये इसी तरह से लंबे लंबे निकलते हैं जब इन ये थोड़े से मैच्योर होते हैं तो। और लगाने के 10 दिन के बाद ही इनकी जड़ें निकलनी शुरू हो जाती है, इतना ये ईजी है। तो इसलिए यदि आपको ये वहीं मिल जाता है कहीं से या आपके घर में है तो आप इनकी भी cutting लगा करके इनके कई सारे पौधे तैयार कर सकते हैं, जिससे कि आपके गार्डन में बने रहेंगे। उसके बाद है ये सिंगोनियम। ये तो छोटा वाला सिंगोनियम है, मिनिएचर सिंगोनियम, बड़े वाले सिंगोनियम भी मेरे लगे हुए हैं। तो इनको भी cutting से बहुत ही अच्छे से आप लगा सकते हैं, इनको डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि इनके भी बेबी प्लांट निकलते हैं तो उन सबको डिवाइड करके आप लगा देंगे। और यह है Peruvian, Peruvian leaves of Peruvian, leaves of grape Peruvian, तो इसको भी आप लगा सकते हैं और इसको भी cutting से आप लगा सकते हैं, जहाँ भी आपको cutting मिल जाती है तो इसकी cutting लगा करके आप इनके नए प्लांट बना ले, कई सारे प्लांट बना सकते हैं। इनके भी पत्ते बहुत ही गोल गोल और बहुत ही थिक होते हैं और बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी होते हैं, तो इसके कारण ये देखने में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं और कई सारे प्लांट आप इनकी cutting से तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए कोलियस कितना सुंदर लग रहा है। ये है लालसा, जैसा इनका नाम है वैसा ही इनका कलर भी है। ये लालसा बिल्कुल लाल कलर के होते हैं और इनकी जितनी सारी cutting आप लगाइए, इनकी cutting बस 10 दिन के अंदर ग्रो हो जाती है।
और मैंने तो कई सारे cutting लगाए हैं और इनके टिप पर जब ये थोड़े से मेच्योर होते हैं तो इनमें फ्लावर बनने शुरू हो जाते हैं। ये देखिए यहाँ भी मैंने एक cutting लगा दिया है। वैसे आप नर्सरी जाएंगे तो पचास साठ रुपये इनके लग जाएंगे आपके, लेकिन घर में है तो आप free में इनके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे जो कोलियस हैं, कैलियस हैं, लालसा हैं, इन सब के छोटे छोटे से आप cutting करके और लगातार लगाते रहें तो आपके गार्डन में ये सालों साल बने रहेंगे और आपका गार्डन इतना ही ज़्यादा कलरफुल दिखेगा। तो यहाँ देखिए कितने सारे मैंने कोलियस लगाए हुए हैं और सभी की जब भी मैं थोड़ी सी वेदर चेंज होता है या बड़े हो जाते हैं, लगी लगी होने लगते हैं, तो मैंने, मैं इसी तरह से इनकी cutting ले करके और कहीं ना कहीं लगा देती हूँ, जिसके बाद फिर वो बढ़ जाते हैं, फिर पुराने पौधे मेरे ख़राब होने लगते हैं। ये एक और क्रोटॉन है जिसकी मैंने cutting लगाई है और देखिए इनकी cutting भी चल गई है और बड़े अच्छे से ये लगे हुए हैं, तो यहाँ ये भी लग गए हैं। उसके बाद देखिए ये है सिजेजियम। सिजेजियम भी बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। आप नर्सरी जाएंगे तो एक सौ बीस रुपये या सौ रुपये में ये मिलते हैं। मैं इन्हें एक सौ बीस रुपये में लेकर आई थी, तब ये काफ़ी छोटा सा प्लांट था, लेकिन अभी देखिए कितना बुशी हो गया है। तो ये भी बहुत ही इजी टू ग्रो होता है और इनके केयर भी करने की ज़रूरत नहीं होती है। साल में बस एक बार आप इन्हें फर्टिलाइज़र दे दीजिए और उसके बाद इन्हें ऐसी जगह रखिए जहाँ पर दिन के कम से कम चार से पाँच घंटे की धूप लगे। आफ्टरनून की धूप न लगे तो ज़्यादा अच्छा है, वो भी खासकर गर्मी के दिनों में, क्योंकि गर्मी के दिनों में आफ्टरनून की धूप लगने से इनके पत्ते थोड़े थोड़े से जलने शुरू हो जाते हैं। तो ये देखिए ऐसा लग रहा है जैसे इनके टिप के ऊपर फ्लावर खिले हों, क्योंकि भीतर भीतर जो पत्तियां वो बिल्कुल ग्रीन है। जब भी वेदर चेंज होने लगता है तो ऐसे ही इनकी ऊपर वाली टिप जो है बिल्कुल रेड हो जाती है और नीचे की पत्तियां ग्रीन होती हैं। और ये देखिए नेक्स्ट जो है वो है स्टार लाइट फाइकस। फाइकस की भी कई सारी वैरायटी होती है। फाइकस पांडा होता है जो कि बहुत फेमस है और स्टार लाइट फाइकस भी बहुत फेमस है। इनकी भी cutting से आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। तो कहीं से भी एक cutting ले ले, cutting ले करके आप इन्हें उसी तरह की सॉइल मीडिया में लगा देते हैं तो बहुत इजीली ये ग्रो हो जाता है। और ये सारे जो प्लांट हैं, इन प्लांट की आपको बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जितने भी ये वेरिगेशन या लीफी प्लांट होते हैं जो बहुत ही लीफ से यानी पत्ते से बहुत ही खूबसूरत होते हैं, इनको बहुत ज़्यादा ना तो फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है, ना बहुत ज़्यादा इन्हें पानी की ज़रूरत होती है, ना बहुत ज़्यादा इन्हें केयर की ज़रूरत होती है। बस इन्हें अच्छी मिट्टी बनाकर एक बार आप लगा देते हैं तो बस ये चलते रहते हैं सालों साल। और उसके बाद देखिए ये नया प्लांट, इसी के मैं, मैंने इसमें cutting भी लगाई थी जो कि cutting इनकी चल गई है। और ये दूसरा प्लांट है, ये शेल जिंजर। शेल जिंजर भी बहुत ही इजी टू grow प्लांट है। इनके तो बल्ब होते हैं, ट्यूबर होते हैं, उनसे आप इन्हें अलग-अलग कर सकते हैं। देखिए ये जो इसमें है तीन चार प्लांट बने हुए हैं। यदि हम चाहें तो इसके अभी से इनके मिट्टी को निकाल करके इनके ट्यूबर को अलग कर देते हैं तो इससे पांच प्लांट हमारे बन जाएंगे। जबकि आप नर्सरी में जाते हैं तो हंड्रेड, हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ इसकी, इसके कॉस्ट होते हैं। मैं भी हंड्रेड रुपीज़ में इसे लेकर आई थी। तो free में इतने महंगे महंगे पौधे होते हैं, इन्हें आप free में आसानी से इसी मौसम में बना सकते हैं, क्योंकि ये जो वेदर है, ये जो मंथ है, ये बहुत ही अच्छा होता है किसी भी प्लांट को डिवाइड करने के लिए।
या आप इन्हें डिवाइड करके लगा सकते हैं या फिर इनकी cutting करके भी लगा सकते हैं। तो ये जो प्लांट है शेल जिंजर, इन्हें तो आप cutting नहीं कर सकते हैं, इन्हें आप डिवाइड करके लगा सकते हैं। लेकिन बाकी जो प्लांट है उन सबको cutting करके आप आसानी से लगा सकते हैं। बस cutting करके लगाने के लिए आपको बहुत अच्छी सॉइल मीडिया चाहिए, तो उसमें आप सॉइल मीडिया में आप लगा देते हैं तो February मंथ में आप यदि लगाते हैं तो एक मंथ के अंदर अंदर इनकी जड़ें निकल आएंगी। और कुछ पौधे तो ऐसे होते हैं जिनकी जड़ें दस दिन में ही आ जाती है, जैसे कैलियस और कोलियस, इनकी जड़ें तुरंत आ जाती है। तो इतने सारे प्लांट को आप यदि लगा लेते हैं तो आपको आपको बहुत सारे प्लांट मिल जाते हैं जो काफ़ी कीमती होते हैं, लेकिन बहुत ही free में आपको मिल जाते हैं दोस्तों। तो ये देख लीजिए कितने सुंदर प्लांट हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना खूब सारा ख्याल रखें और इसी तरह से गार्डनिंग करते रहें, free में गार्डनिंग करते रहें, ताकि आपको अच्छा भी लगे कि आपने पैसे भी खर्च नहीं किए और आपके पास बहुत सारे प्लांट बन गए हैं। Thank you.